हेलो, इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि PHP file को Create कैसे किया जाता है, PHP file को save कैसे किया जाता है और PHP file को रन कैसे किया जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में सीखेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक फोल्डर बनाएंगे। तो फोल्डर को बनाने के लिए हम यहाँ पे this PC पे जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे सी ड्राइव में जाएंगे, ये लोकल डिस्क सी, यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद wamp 64 इस फोल्डर के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये फोल्डर आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे डब्ल्यू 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 इस फोल्डर के ऊपर क्लिक करेंगे, ये फोल्डर यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसके बाद अब हम यहाँ पे एक फोल्डर बनाएंगे। तो फोल्डर को बनाने के लिए हम माउस का राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे राइट क्लिक किया। इसके बाद न्यू पे गए, न्यू पे जाने के बाद यहाँ पे दिया गया फोल्डर, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फोल्डर नेम ये लिखेंगे। तो हम यहाँ पे फोल्डर का नाम फर्स्ट प्रोजेक्ट रखेंगे। ये हमने फर्स्ट प्रोजेक्ट फोल्डर का नाम यहाँ पे रखा। रखने के बाद अब हम इस फोल्डर में सभी PHP file को रखेंगे। तो इसके बाद हम यहाँ पे इसको बंद करेंगे। ये बंद किया। बंद करने के बाद PHP program को करने के लिए हम यहाँ पे टेक्स्ट एडिटर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हम नोटपैड का यूज़ करेंगे। यहाँ पे नोटपैड इसको ओपन किया। इसके बाद हम यहाँ पे PHP program लिखेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे सबसे पहले HTML ये लिखेंगे। तो ये यहाँ पे हमने HTML ये लिखा। इसके बाद हम यहाँ पे हेड लिखेंगे, एंटर प्रेस किया, हेड लिखा, एंटर प्रेस करेंगे, ये एंटर प्रेस किया। इसके बाद टाइटल ये लिखेंगे, ये टाइटल लिखा। टाइटल लिखने के बाद हम यहाँ पे PHP लिखेंगे, ये लिखा। इसके बाद यहाँ पे स्क्रिप्ट लिखेंगे, ये PHP script ये लिखा। इसके बाद टाइटल को बंद करेंगे, ये टाइटल बंद किया। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे हेड को बंद करेंगे। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। फिर हम यहाँ पे बॉडी लिखेंगे। बॉडी लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। बॉडी लिखने के बाद हम यहाँ पे PHP को स्टार्ट करेंगे। ये हमने स्टार्टिंग टैग यहाँ पे यूज़ किया PHP का। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस किया। इसके बाद प्रोग्राम को डिस्प्ले करने के लिए हम यहाँ पे एको यूज़ करेंगे। ये एको लिखा। एको लिखने के बाद यहाँ पे हम कुछ लिखेंगे, जैसे यहाँ पे हमने हेलो लिखा, यहाँ पे सेमीकोलन लगाएंगे, ये सेमीकोलन लगाया। इसके बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे हम PHP ending tag ये लगाएंगे। तो ये हमने यहाँ पे लगाया। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। फिर यहाँ पे हमने बॉडी को बंद किया, ये बॉडी बंद की। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे और फिर हम यहाँ पे HTML को बंद करेंगे। ये यहाँ पे HTML को बंद करने के बाद हम यहाँ पे फाइल टैब पे जाएंगे और फाइल को save करेंगे। यहाँ पे save यहाँ पे क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद अब इस फाइल को कहाँ पे save करना है, तो इस फाइल को हमने सी ड्राइव के, ये देखो सी ड्राइव पे हमने क्लिक किया। इसके बाद ये wamp 64 यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ये डब्ल्यू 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 फोल्डर इसको ओपन करेंगे। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे हमने एक फोल्डर बनाया हुआ है फर्स्ट प्रोजेक्ट, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे हम फाइल को नेम देंगे, तो यहाँ पे हम कुछ भी नेम यहाँ पे लिखेंगे, जैसे ए एस, ये फाइल का नेम हमने दिया। इसके बाद पी एच पी एक्सटेंशन लगाएंगे, तो डॉट पी एच पी ये लिखा। लिखने के बाद हम यहाँ पे इसको save कर देंगे। यहाँ पे ये save पे क्लिक करेंगे। save पे क्लिक करने के बाद ये ए एस नाम की फ़ाइल यहाँ पे save हो गई है। इसके बाद हम यहाँ पे नोटपैड को यहाँ पे मिनिमाइज करेंगे। इसके बाद फिर हम यहाँ पे wamp सर्वर इसको ओपन करेंगे। ये देखो डेस्कटॉप पे ये आइकन बना हुआ है wamp सर्वर का, यहाँ पे हम इसको क्लिक करेंगे। ओपन करने के बाद ये हमारी यहाँ पे टास्क बार में आ जाएगा। ये देखो रेड में हो गया, इसके बाद ऑरेंज में होगा, इसके बाद ग्रीन में हो जाएगा। ये ऑरेंज में हो गया और ये ग्रीन में हो गया। तो ग्रीन में होने के बाद हम यहाँ पे wamp सर्वर यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो टास्क बार में यहाँ पे wamp सर्वर इसको ओपन करेंगे, यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है लोकल होस्ट, यहाँ पे हम इसको ओपन करेंगे। ये लोकल होस्ट यहाँ पे ओपन हो गया है। ओपन होने के बाद जो हमने फोल्डर बनाया हुआ है डब्ल्यू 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 में, वो फोल्डर यहाँ पे आ गया है। ये देखो फर्स्ट प्रोजेक्ट। तो इस फर्स्ट प्रोजेक्ट को हम यहाँ पे ओपन करेंगे। तो ओपन करने के लिए हम यहाँ पे ये देखो ऊपर लिखेंगे लोकल होस्ट, यहाँ पे लोकल होस्ट लिखा ये। लिखने के बाद यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश, फॉरवर्ड स्लैश लिखने के बाद हम यहाँ पे फोल्डर का नेम लिखेंगे। तो फोल्डर का नेम यहाँ पे फर्स्ट प्रोजेक्ट है, यहाँ पे भरेंगे। ये देखो फर्स्ट प्रोजेक्ट। इसके बाद यहाँ पे ये लिखा हमने local host forward slash first project, और इसके बाद हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। ये देखो एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे ये फाइल पड़ी हुई है, ये देखो पीएचपी की फाइल है, इसको हम ओपन करेंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे ए एस, ये देखो यहाँ पे A S dot P H P यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे हेलो लिखा हुआ आ गया। तो इस तरह से हम यहाँ पे पी एच पी फाइल को create कर सकते हैं, उसको save कर सकते हैं और पी एच पी प्रोग्राम को यहाँ पे रन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने पी एच पी फाइल को कैसे create किया जाता है, पी एच पी फाइल को कैसे save किया जाता है और पी एच पी फाइल को कैसे रन किया जाता है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।